नमस्कार। लाइफ में इन चार चीजों में कभी शर्म मत करना, किसी भी जगह और किसी भी कंडीशन। अगर इन चार चीजों में आपने शर्म की ना तो डेफिनेटली दावा है मेरा, मैं आपको श्योरिटी के साथ कह सकता हूं, आप हमेशा दुखी रहोगे और आप हमेशा लोगों के सामने अपमानित महसूस करोगे। अगर इन चार बातों में आपने शर्म की तो। ये चीजें ऐसी है कि जिसने शर्म नहीं की वो आगे बढ़ गया, और जिसने शर्म की वो बस है जहां के जहां ही रह गया, वो आगे नहीं बढ़ पाया। इतिहास उठाकर देख लो कि जिस जिस व्यक्ति ने इन कामों में शर्म की वो हमेशा जीरो बन गया और लाइफ में हमेशा दुखी रहा और लाइफ में हमेशा अपने आप को अपमानित करता रहा। तो आपके पास भी टाइम है, आप भी समझ जाओ, इन चार चीजों में कभी शर्म मत करना। जैसा है वैसा अपने आप को लोगों को बताना, तो, तो आप आगे बढ़ जाओगे, वरना शून्य पर रह जाओगे। वो चार चीजें कौन सी है आज मैं आपको बताऊंगा। नंबर वन, अपने परिवार की स्थिति पर कभी शर्म महसूस मत करना। कभी कभी क्या होता है, आपके रिश्तेदार थोड़े रिच होते हैं, पैसे वाले होते हैं, आपके दोस्त थोड़े पैसे वाले होते हैं और आपके परिवार की थोड़ी कंडीशन डाउन होती है। तो आपको क्या लगता है, आप अपने परिवार की बात करने में हिचकते हो, आप अपने दोस्तों को घर पे बुलाने में हिचकते हो, आप अपने रिश्तेदार को घर पे इनवाइट करने में डर लगता है, अपमानित महसूस होता है। ऐसा कभी मत करना। आपकी फैमिली, आपका परिवार जिस सिचुएशन में जैसा है वैसा है, उसमें आपको शर्म महसूस मत करना। अगर आप अपने परिवार की स्थिति पर शर्म महसूस करोगे तो आप लाइफ में आगे कैसे बढ़ोगे? आप तो अपने आप को अपमानित महसूस करोगे। अगर आपके फ्रेंड पैसे वाले हैं तो अगर आप पुअर हैं तो अगर आपके फ्रेंड वाकई में सही हैं तो आपको उसी स्थिति में आपको अपनाए, अपनाएंगे। वरना अगर आपके फ्रेंड स्वार्थी हैं तो आपको पुअर देख के आपका साथ छोड़ देंगे। तो ऐसे फ्रेंड को रखने का क्या मतलब? जैसा है उस वास्तविकता में रहें आप, शोबाजी ना करें। दूसरों के सामने अपने परिवार की स्थिति को शो करने में कभी शर्म महसूस मत करने। जैसा अपना परिवार है वैसा एक्सेप्ट करें। कभी ये मत समझे कि मेरे दोस्त, मेरे रिश्तेदार और मेरे समाज में सब पैसे वाले और आज मैं इस स्थिति पर हूं, उसमें कभी आप शर्म मत करना। हाँ, कोशिश जरूर करना ऊपर उठने की, ऊपर बढ़ने की, लेकिन शर्म महसूस मत करना।
सेकंड, अपने काम में शर्म महसूस कभी मत करना। आजकल क्या होता है, लोग, आजकल के युवा क्या करते हैं, बड़ी बड़ी डिग्रियां ले लेते हैं, M B A, M tech, M C A, B C A, बड़ी बड़ी डिग्रियां कर लेते हैं। और जब उनको जॉब नहीं मिलता है, जब उनको छोटी मोटी जॉब कहीं पे करनी पड़ती है, तो वो अपने आप को रिग्रेट महसूस करते हैं, अपने आप को इंसल्टिंग महसूस करते हैं। कोई भी काम की शुरुआत बड़े स्तर से नहीं होती है। सबसे पहले तो आप नोट करना, हर काम की शुरुआत छोटे लेवल से होती है। आप कोई भी कार्य छोटे लेवल पर कर रहे हो तो करो उसको, शर्म महसूस क्यों करते हो? हो सकता है कि आपकी डिग्री बड़ी हो और आपका काम छोटा हो, but don't do regret on your work, because little work will become a big work. वही छोटा काम एक दिन बड़ा वर्क बने। निरमा वॉशिंग पाउडर, लिज्जत पापड़, पार्ले, ये सब क्या थे? छोटी छोटी कंपनियां थी और आज बहुत बड़ा एम्पायर बन गया है बिजनेस का। तो अपने काम में शर्म महसूस कभी मत करना, जैसा काम है वैसा करना, दिल लगा के करना, सौ परसेंट से करना, सौ परसेंट मेहनत से करना, आप आगे बढ़ जाओगे। अगर अपने काम में आपने शर्म महसूस किया, अपने काम में आपने इंसल्ट महसूस किया, तो आप तो जीरो के जीरो रह जाओगे और हमेशा दुखी रहोगे। ऐसा कभी मत किया करना। थर्ड, उधार दिए पैसे मांगने में कभी शर्म मत करना। अगर आपने किसी को पैसे उधार दिए और उसमें मांगने में आपने शर्म कर ली, तो समझ लेना कि वो पैसे आपके डूब खाते में गए। वह पैसे आपको कभी भी वापस नहीं आएंगे आपके पास में, क्योंकि आप मांगोगे ही नहीं तो कैसे आएंगे। कभी-कभी सिचुएशन होती है, बिल्कुल होती है, अच्छे अच्छे लोगों के साथ में होती है। कोई अच्छा मिलने वाला होता है, रिश्तेदार होता है, उसके पैसे की जरूरत पड़ती है और आप उसको दे देते हैं। अब आप क्या देखते हो यार, बिना मांगे पैसे दे दे। होना तो यही चाहिए कि सामने वाला बिना मांगे उसका काम हो गया है, बिना मांगे पैसे आपको देते हैं, लेकिन सामने वाला देता नहीं है। सामने वाला भी क्या देखता है, अरे यार मांगेगा तब दे देंगे, या फिर किसी कारण से अटकाता रहता है। लेकिन अब आपको पैसे की जरूरत पड़ रही है, अब आप पैसे मांगने हो, आपको हिचक आ रही है, क्योंकि आपका उससे अच्छा रिलेशन है, दोस्ताना व्यवहार है। आप देखते हो यार पैसे मांगूंगा तो व्यवहार टूटेगा। अगर पैसे मांगने में आपने शर्म की तो आपने ध्यान रखना कि आपके पैसे डूबे। आप मांगोगे नहीं तो आपके पास पैसे आएंगे कहां से। और दूसरी बात ध्यान रखना, आप देखोगे यार पैसे मांगूंगा तो व्यवहार टूटेगा। अरे यार जब वो पैसा नहीं दे रहा है तो उसका व्यवहार नहीं टूट रहा है, वो तो सोच ही नहीं रहा है कि यार मेरा व्यवहार टूटेगा। आप क्यों सोचते हो? आपका पैसा है, आपने खून पसीने से कमाया है, अगर उसका काम हो गया, आपने उसकी हेल्प की तो पैसा मांगिए, डेफिनेटली मांगिए, हक से मांगिए, रिश्ता टूटे तो टूटे, पैसा तो देना होगा ना, आपकी भी तो जरूरत पड़ रही है, नहीं तो फिर आप सफर करो, आप दुखी में रहो, रहो आप, आपकी मर्जी। इसलिए पैसे मांगने में कभी शर्म मत करना। फोर्थ, खुद के चेहरे और खुद के शरीर पर कभी शर्म मत करना। कभी कभी लोग क्या कहते हैं, भगवान को दोष देते, हे भगवान मेरा शरीर ऐसा क्यों नहीं है, मेरा रंग गोरा क्यों नहीं है, मेरे शरीर में ऐसी चीज क्यों, भगवान को शिकायत करते रहते हैं। और कभी कभी तो लोग अपने माँ बाप को शिकायत कर देते हैं, यार कि आप माँ बाप ऐसे, मेरा रंग गोरा नहीं है, आपने मुझे ऐसा पैदा, कभी कभी माँ बाप को शिकायत करते। ऐसा कभी मत करना। जैसे आपकी हेल्थ है, जैसी आपकी बॉडी है, जैसा आपका फेस है, वैसा एक्सेप्ट करें। कभी इस बात की शिकायत ना करें कि आपने ऐसा क्यों किया, भगवान से शिकायत ना करें। आपका चेहरा और आपकी बॉडी आपकी पूरे विश्व में सबसे अलग है आपकी, आप अपने आप में अलग हो। हर इंसान की अपनी अपनी योग्यता होती है। कभी भी अपने चेहरे को लेकर, कभी अपने शरीर को लेकर शर्म मत महसूस करना, वरना आप हमेशा रिग्रेट करते रहोगे और आप हमेशा दुखी होते रहोगे। जैसी आपकी बॉडी है, जैसा आपका चेहरा, वैसा ही एक्सेप्ट करें और लोगों को शो करें कि हाँ मैं ऐसा हूं, उसमें कभी शर्म महसूस मत करना।